हेलो फ्रेंड्स, यहाँ से हम स्टार्ट करने वाले हैं LucentGK, जिसमें से पॉलिटी का पार्ट मैंने लिया हुआ है। तो पॉलिटी का पूरा का पूरा सेशन जो है, पूरा जो भाग है, हमको बहुत अच्छे से कंप्लीट करना है। एक एक चीज़ें यहाँ पर देखनी है, क्या इंपॉर्टेंट है हमारे लिए और इसको कैसे पढ़ा जाता है, क्या चीज़ याद रखना है और किस चीज़ को ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ से, स्टार्टिंग से भारतीय संविधान के विकास का संक्षिप्त इतिहास। सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी के प्लासी की लड़ाई और सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी के बक्सर के युद्ध को अंग्रेजों द्वारा जीत लिया गया। तो एक क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है, प्लासी की लड़ाई कब हुई और बक्सर का युद्ध कब हुआ? तो प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में हुई और बक्सर का युद्ध हुआ सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। अंग्रेज, अंग्रेजों द्वारा दोनों युद्धों को जीत लिए गए और जीते जाने के बाद बंगाल पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने शासन का शिकंजा कसा। इसी शासन को अपने अनुकूल बनाए रखने के लिए अंग्रेजों ने समय-समय पर कई एक्ट पारित किए जो भारतीय संविधान के विकास की सीढ़ियाँ बनी। ये निम्न है। फर्स्ट वाला सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी का रेगुलेटिंग एक्ट। क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से, तो ध्यान से देखिएगा। सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी का रेगुलेटिंग एक्ट क्या है, इसके महत्व, संवैधानिक महत्व क्या थे इसके? तो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को नियमित और नियंत्रित करने की दिशा में ब्रिटिश सरकार द्वारा उठाया गया यह पहला कदम है। क्वेश्चन पूछता है कि भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को नियमित और नियंत्रित करने की दिशा में ब्रिटिश सरकार द्वारा उठाया गया पहला कदम कौन सा था? तो वो था सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी का रेगुलेटिंग एक्ट। या क्वेश्चन पूछेगा रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया? तो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में पारित किया गया। क्वेश्चन, क्वेश्चन भी बनाइएगा और क्वेश्चन लिखते चलिएगा ताकि ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सके, अच्छी क्लास हो सके। सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी का रेगुलेटिंग एक्ट, इसके संवैधानिक महत्व पहला वाला कि भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को नियमित और नियंत्रित करने की दिशा में ब्रिटिश सरकार द्वारा उठाया गया यह पहला कदम था, अर्थात कंपनी के शासन पर संसदीय नियंत्रण स्थापित किया गया। सेकंड क्वेश्चन यहाँ से बनता है, सेकंड क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि कंपनी के शासन पर संसदीय नियंत्रण स्थापित किया गया। सेकंड पॉइंट देखिए, इसका सेकंड पॉइंट क्या है, सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट का। इसके द्वारा पहली बार कंपनी के प्रशासनिक और राजनीतिक कार्यों को मान्यता मिली। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला, तो इसको याद रखना है। सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट हम पढ़ रहे हैं, इसके द्वारा पहली बार कंपनी के प्रशासनिक और राजनीतिक कार्यों को मान्यता मिली। थर्ड वाला पॉइंट देखिएगा, इसके द्वारा केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी गई। तो सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट है, इसके हमने तीन संवैधानिक महत्व देख लिए। ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को नियमित और नियंत्रित करने की दिशा में ब्रिटिश सरकार द्वारा उठाया गया पहला कदम था, अर्थात कंपनी के शासन पर संसदीय नियंत्रण स्थापित किया गया। इसके द्वारा पहली बार कंपनी के प्रशासनिक और राजनीतिक कार्यों को मान्यता मिली। थर्ड वाला याद रखना है, इसके द्वारा केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी गई। इसकी विशेषताएं देखिए, सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट की हमने संवैधानिक महत्व देखा है। अब इसकी विशेषताएं देखिए, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है सारे यहाँ से। फर्स्ट वाला, इस अधिनियम द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल पद नाम दिया गया। पहले गवर्नर था, फिर उसका नाम चेंज करके बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया तथा मुंबई एवं मद्रास के गवर्नर को इसके अधीन कर दिया। दो शहरों को, मुंबई और मद्रास के गवर्नर को इसके अधीन कर दिया गया। इस एक्ट के तहत बनने वाले प्रथम governor general Lord Warren Hasting है। क्वेश्चन सीधा पूछता है कि प्रथम गवर्नर जनरल प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो प्रथम governor general Lord Warren Hastings थे और पहले थे, ठीक है, प्रथम थे। पहले नाम क्या था? गवर्नर था, पहले गवर्नर था, फिर गवर्नर जनरल नाम दे दिया। और पहले गवर्नर जनरल कौन बने? पहले गवर्नर जनरल बने लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग। आगे देखिए सेकंड इसकी विशेषता यहाँ पर हम देखते हैं। इस एक्ट के अंतर्गत, समझिएगा इंपॉर्टेंट है, इस एक्ट के अंतर्गत कलकत्ता प्रेसिडेंसी में एक ऐसी सरकार स्थापित की गई जिसमें गवर्नर जनरल और उसकी परिषद के चार सदस्य थे जो अपनी सत्ता के उपयोग संयुक्त रूप से करते थे, जो अपनी सत्ता का उपयोग संयुक्त रूप से करते थे। थर्ड थर्ड इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस अधिनियम के अंतर्गत कलकत्ता में सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई जिसमें मुख्य न्यायाधीश और तीन अन्य न्यायाधीश थे। एक मुख्य न्यायाधीश और तीन अन्य न्यायाधीश थे। क्वेश्चन पूछता है कि कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना किस अधिनियम के द्वारा की गई? तो कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा की गई है। और इसके प्रमुख न्यायाधीश याद रख लीजिएगा, प्रथम प्रमुख न्यायाधीश जो मुख्य न्यायाधीश थे वो थे सर एलिजाह इम्पे और तीन थे चैम्बर्स, लेमेंस्टर और हाइट। फोर्थ पॉइंट देखिए, सारे पॉइंट इसके इंपॉर्टेंट है और पूरी चीज़ें इसकी याद रखना है। इसके तहत कंपनी के कर्मचारियों को निजी व्यापार करने और भारतीय लोगों से उपहार व रिश्वत लेने प्रतिबंध कर दिया गया। मतलब सीधा सीधा क्वेश्चन अगर पूछेगा तो किस एक्ट के द्वारा कंपनी के कर्मचारियों को निजी व्यापार करने और भारतीय लोगों से उपहार व रिश्वत लेना प्रतिबंधित कर दिया गया? तो सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा। किस अधिनियम के द्वारा बंगाल में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई? सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा। कंपनी के कार्यों को प्रशासनिक मान्यता कब मिली? सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा। अगला पॉइंट देखिए, इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश सरकार को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के माध्यम से कंपनी पर नियंत्रण सशक्त हो गया। इसे भारत में इसके राजस्व, नागरिक और सैन्य मामलों की जानकारी ब्रिटिश सरकार को देना आवश्यक कर दिया गया। आगे देखिए सेकंड वाला एक्ट, यहाँ पर हमने इसके पहले हमने पढ़ा सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट। नेक्स्ट वाला है एक्ट ऑफ सेटलमेंट सत्रह सौ इक्यासी। तो ये जो था एक्ट ऑफ सेटलमेंट जो था, ये सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट की कमियों को दूर करने के लिए एक नया नियम लाया था ब्रिटिश सरकार द्वारा। रेगुलेटिंग एक्ट की कमियों को दूर करने के लिए इस एक्ट का प्रावधान किया गया। इस एक्ट के अनुसार कलकत्ता की सरकार को बंगाल, बिहार और उड़ीसा के लिए भी विधि बनाने का प्राधिकार दिया गया। तो अब देखिए सेटलमेंट मतलब कि उसमें से कुछ सुधार कर दिया गया। सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में क्या सुधार किया गया और सत्रह सौ इक्यासी में क्या नई चीज़ लेकर आ गए, तो सत्रह सौ इक्यासी में लेकर आए इस एक्ट के अनुसार कलकत्ता की सरकार को बंगाल, बिहार और उड़ीसा उड़ीसा के लिए भी विधि बनाने का प्राधिकार इस एक्ट के द्वारा दे दिया गया। अगला देखिए, सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट इंपॉर्टेंट है, सारे एक्ट पहले हमने पढ़ लिया। सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, पहला governor general Lord Warren Hasting, important question. Second act of settlement में सेटलमेंट के द्वारा बंगाल, बिहार और उड़ीसा के लिए भी विधि बनाने का प्रतिकार दे दिया गया। सत्रह सौ चौरासी ईस्वी का पिट्स इंडिया एक्ट, इस एक्ट के द्वारा दोहरे प्रशासन का प्रारंभ हुआ। क्वेश्चन डायरेक्ट पूछता है किस एक्ट के द्वारा दोहरे प्रशासन का प्रारंभ हुआ, तो सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट, इसके द्वारा दोहरे प्रशासन का प्रारंभ हुआ, जिसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स व्यापारिक मामलों के लिए और बोर्ड ऑफ कंट्रोलर राजनीतिक मामलों के लिए यहाँ पर दो विभाग बना दिए गए। याद रखना है सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट, इसके द्वारा दोहरे प्रशासन का, दोहरे प्रशासन का प्रारंभ हुआ। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछता है, दिमाग में बिठा लीजिए, साथ साथ पढ़िए मेरे, सारी चीज़ें यहाँ पर समझ में आ जाएगी। आगे चलते हैं हम यहाँ से। सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी का चार्टर अधिनियम, एक एक अधिनियम, एक अधिनियम और है यहाँ पर सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी का चार्टर अधिनियम, इसके द्वारा नियंत्रण बोर्ड के सदस्यों तथा कर्मचारियों के वेतनादि को भारतीय राजस्व में से देने की व्यवस्था की गई। पूरी तरीके से सिर्फ और सिर्फ ये व्यापार करने आए थे भारत में, लेकिन जब देख लिया कि भारत के लोगों को इन, इन लोगों ने वैचारिक रूप से कमज़ोर बना दिया, डरा दिया एकदम, फिर यह राजनीतिक सत्ता स्थापित करने लगे और भारत के लोगों पर राज करने लगे। अब देखिए सत्रह सौ तिरानवे का जो चार्टर अधिनियम है, इसमें क्या किया इन लोगों ने, सत्रह सौ तिहत्तर के, सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर अधिनियम में इसके द्वारा नियंत्रण बोर्ड के सदस्यों तथा कर्मचारियों की जो पूरी वेतन, वेतन वगैरह जो देना था ना, वो भारतीय राजस्व में से देने की व्यवस्था इन लोगों ने कर ली यहाँ से। आगे चलते हैं यहाँ से अठारह सौ तेरह ईस्वी का चार्टर अधिनियम, तो इस अधिनियम की मुख्य विशेषता कंपनियों के अधिकार पत्र को 20 वर्षों के लिए बढ़ा दिया, कंपनी के अधिकार पत्रों को 20 वर्ष के लिए बढ़ा दिया, कंपनी के भारत के साथ व्यापार करने के एकाधिकार को छीन लिया गया, किंतु उसे चीन के साथ व्यापार एवं पूर्वी देशों के साथ चाय के व्यापार के संबंध में 20 वर्षों के लिए एकाधिकार प्राप्त हो रहा है। कुछ, कुछ सीमाओं के अधीन सभी ब्रिटिश नागरिकों, नागरिकों के लिए भारत के साथ व्यापार खोल दिए गए। 1813 से पहले ईसाई पादरियों को भारत में आने की आज्ञा नहीं थी, परंतु 1813 ईस्वी के अधिनियम द्वारा ईसाई पादरियों को भारत, सीधा सीधा याद रखना है कि ईसाइयों को भारत आने की अनुमति, ईसाई पादरियों को भारत आने की अनुमति किस एक्ट के द्वारा दी गई, तो 1813 के चार्टर एक्ट के द्वारा, और 20 वर्ष के लिए उनके कार्यकाल को बढ़ा दिया गया। तो कंपनी के अधिकार पत्र को 20 वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया किस अधिनियम के द्वारा, 1813 के चार्टर अधिनियम के द्वारा 20 वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया। अगला देखते हैं यहाँ पर 1833 ईस्वी का चार्टर अधिनियम। चीज़ें याद रखनी एक एक करके नोट करते चले जाइए, या क्लास कंप्लीट होने के बाद आप देख लीजिएगा। ये lucentGK की हमारी क्लास है और पॉलिटी का मैंने यहाँ पर एक पोर्शन लिया हुआ है स्टार्टिंग से लगभग सारी चीज़ें हम इसमें कंप्लीट करेंगे। बस बने रहिए, देखते रहिए और समझते रहिए ताकि आप इसको कम समय में अच्छे से याद कर सके। अठारह ईस्वी का चार्टर अधिनियम क्या बोलता है? इस अधिनियम की मुख्य विशेषताएं हैं के द्वारा कंपनी के व्यापारिक अधिकार पूर्णतः समाप्त कर दिए। कंपनी के व्यापारिक अधिकार पूर्णतः समाप्त कर दिए गए। अब कंपनी का कार्य ब्रिटिश सरकार की ओर से मात्र भारत का शासन करना रह गया था। मतलब कि व्यापारिक अधिकार 1833 के चार्टर अधिनियम द्वारा छीन लिए गए कंपनी से, और अब कंपनी का कार्य ब्रिटिश सरकार की ओर से मात्र भारत का शासन करना रह गया। आगे चलते जाइए, देखते जाइए क्या क्या होने वाला है। यहाँ से बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया और कहा जाने लगा बम्बई तथा मद्रास की परिषदी परिषदों की विधि निर्माण शक्तियों को वापस ले लिया गया। देखिए ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि अब जो बंगाल का गवर्नर था उसको भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। वॉरेन हेस्टिंग्स जो था इसको सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में बनाया था। फिर यहाँ पर क्या किया उन लोगों ने, बम्बई तथा मद्रास की परिषदों को की जो विधि निर्माण शक्ति को वापस ले लिया गया। नेक्स्ट देखिए, विधिक परामर्श हेतु गवर्नर जनरल की परिषद में विधि सदस्य के रूप में चौथे सदस्य को शामिल कर लिया गया। आगे देखिए यहाँ से भारत में दास प्रथा को विधि विरुद्ध घोषित कर दिया गया तथा अठारह ईस्वी में उन्मूलन कर दिया गया। अधिनियम की धारा से कंपनी के अधीन पद धारण करने के लिए किसी व्यक्ति को धर्म, जन्म स्थान, मूल वंश या रंग के आधार पर अयोग्य न ठहराए जाने का उपबंध किया गया। आगे देखिए, गवर्नर जनरल की परिषद को राजस्व के संबंध में पूर्ण अधिकार प्रदान करने करते हुए गवर्नर जनरल को संपूर्ण देश के लिए एक ही बजट तैयार करने का अधिकार दिया गया। भारतीय कानूनों का वर्गीकरण किया गया तथा इस कार्य के लिए विधि आयोग की नियुक्ति की व्यवस्था की गई। अठारह में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम विधि आयोग का गठन हुआ। तो ये याद रखना है, अठारह में अठारह में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया। तो प्रथम विधि आयोग का गठन कब किया गया? तो प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम विधि आयोग का गठन अठारह में किया गया। नेक्स्ट यहाँ पर पढ़ते हैं, अठारह ईस्वी का चार्टर अधिनियम। तो इस अधिनियम की मुख्य विशेषता है, इस अधिनियम के द्वारा सेवाओं में नामजदगी का सिद्धांत समाप्त कर कंपनी के महत्वपूर्ण पदों को प्रतियोगी परीक्षाओं के आधार पर भरने की व्यवस्था की गई। इसके लिए अठारह सौ चौवन ईस्वी में मैकाले समिति की नियुक्ति की गई। इस अधिनियम के द्वारा गवर्नर जनरल की परिषद के विधायी एवं प्रशासनिक कार्यों के अलग कर दिया गया और इसके तहत परिषद में छह नए पार्षद जोड़े गए जिन्हें विधान पार्षद कहा। इंपॉर्टेंट है ये वाला अठारह ईस्वी का भारत शासन अधिनियम, या हम यहाँ इसको बोल सकते हैं ताज का शासन। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट चीज़ें और स्टार्ट होती है। ऊपर हमने जितनी भी सारी चीज़ें पढ़ी उसको आप नोट कीजिएगा और इंपॉर्टेंट चीज़ें जोड़ लीजिएगा जो हमारे लिए एग्जाम में पूछ सकता है, एग्जाम में किसी भी एग्जाम में पूछ सकता है। तो अट्ठारह का भारत शासन अधिनियम यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। इस अधिनियम की विशेषता भारत का शासन कंपनी से लेकर ब्रिटिश क्राउन के हाथों में सौंपा गया।
यहाँ से अब भारत का शासन मतलब कि इंग्लैंड की महारानी चलाएगी डायरेक्ट। भारत में मंत्रिपरिषद की पद की व्यवस्था की गई। पंद्रह सदस्यों की भारत परिषद का सृजन हुआ। आठ सदस्य ब्रिटिश सरकार द्वारा, सात सदस्य कंपनी की निदेशक मंडल द्वारा चुने जाएँगे, जिसके अंतर्गत भारतीय मामलों पर ब्रिटिश संसद का सीधा नियंत्रण हो गया। तो क्वेश्चन पूछेगा कि भारतीय मामलों पर ब्रिटिश संसद का सीधा नियंत्रण किस अधिनियम के द्वारा हुआ? तो अट्ठारह सौ अट्ठावन का, अठारह सौ अट्ठावन का जो अधिनियम था, भारत शासन अधिनियम, उसके द्वारा भारत के जो पूरा, भारत का जो पूरा शासन था वो डायरेक्ट कौन चलाने लगा? इंग्लैंड की संसद चलाने लगी। आगे देखिए, इस अधिनियम के द्वारा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स तथा बोर्ड ऑफ कंट्रोल के पद को कंट्रोल के विभाग को समाप्त कर दिया। भारत में शासन संचालन के लिए ब्रिटिश मंत्रिमंडल में एक सदस्य के रूप में भारत के राज्य सचिव की नियुक्ति की गई। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, भारत में, भारत में शासन संचालन के लिए ब्रिटिश मंत्रिमंडल में एक सदस्य के रूप में भारत के राज्य सचिव की नियुक्ति की गई। वह अपने कार्यों के लिए ब्रिटिश संसद के प्रति उत्तरदायी होता था। भारत के प्रशासन पर इसका संपूर्ण नियंत्रण था। उसी का वाक्य अंतिम होता था, चाहे वह नीति के विषय में हो या अन्य ब्यौरे के विषय में। भारत के गवर्नर जनरल का नाम बदलकर वायसराय कर दिया गया, अतः इस समय के गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग अंतिम गवर्नर जनरल प्रथम वायसराय हुए। मतलब कि अगर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता था कि प्रथम वायसराय, तो प्रथम वायसराय कौन था? चूंकि अठारह सौ अंठावन में जो जनरल, जनरल था, गवर्नर जनरल, उसका पद जो था उसके नाम को वायसराय बना दिया, तो अंतिम गवर-, गवर्नर जनरल पूछेगा तो भी लॉर्ड कैनिंग होगा, और प्रथम वायसराय पूछेगा तो भी लॉर्ड कैनिंग होगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमने पॉलिटी में अठारह सौ अंठावन तक कंप्लीट कर लिया है। इसको आप रिपीट करके समझिए अच्छे से, क्वेश्चन जो जो इंपॉर्टेंट होंगे वो लिख लीजिए। Then इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के अधिनियम से स्टार्ट करेंगे। सब कुछ बहुत अच्छे से क्लियर करूंगा, बस ध्यान से समझिए। इस क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलता हूँ lucentGK के साथ। मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, thank you so much friends.